झारखंड में सियासी सरगर्मियाँ बढ़ गई हैं। हेमंत सोरेन के नेतृत्व वाले सत्तारूढ़ गठबंधन को operation lotus का डर है। ऊपर से सोरेन के खिलाफ ऑफिस ऑफ प्रॉफिट वाले केस में चुनाव आयोग और सुप्रीम कोर्ट से फैसला आना है, लिहाजा गठबंधन ने अपना बैकअप प्लान तैयार कर लिया है। Zee Bihar Jharkhand में आज ये है खास और मैं हूँ अमिता किशोर। सबसे पहले ये समझिए कि झारखंड राजनीति में ये तूफान क्यों उठा है। दरअसल भाजपा ने मुख्यमंत्री पर अपने नाम माइनिंग लीज का आरोप लगाते हुए उनकी विधानसभा सदस्यता रद्द करने की मांग की थी। इस केस में आयोग का फैसला किसी दिन आ सकता है। इधर माइनिंग लीज और शेल कंपनियों में निवेश के आरोपों से संबंधित याचिका पर सुप्रीम कोर्ट ने भी सुनवाई पूरी कर ली है और अपना फैसला सुरक्षित रखा है। चुनाव आयोग और सुप्रीम कोर्ट के फैसले राज्य के सत्ता समीकरण को प्रभावित कर सकते हैं, इसलिए झारखंड की सरकार एक्स्ट्रा अलर्ट मोड में है। इस बीच गठबंधन ने शनिवार को सीएम आवास में बैठक की। बैठक में इस बात की रणनीति बनी है कि अगर सोरेन नपते हैं तो क्या विकल्प हो सकते हैं। नए सीएम के लिए हेमंत सोरेन की पत्नी कल्पना सोरेन के नाम की चर्चा है। इस चर्चा को तब और हवा मिली जब बीजेपी सांसद निशिकांत दुबे ने ट्वीट किया कि झारखंड में भाभी जी की ताजपोशी की तैयारी चल रही है। सूत्र कह रहे हैं कि बैठक में नए सीएम के नाम पर समर्थन पत्र साइन कराया गया है, लेकिन सोरेन के खिलाफ फैसला आया तो भी ऐसा नहीं है कि तुरंत नए सीएम की जरूरत होगी। सोरेन इसके खिलाफ कोर्ट जाएँगे। सदस्यता जाने पर सोरेन के पास छह महीने के अंदर उपचुनाव का भी ऑप्शन होगा। इस पूरे प्रकरण पर रांची हाई कोर्ट के अधिवक्ता धीरज कुमार का कहना है कि अगर निर्वाचन आयोग ने मुख्यमंत्री से जुड़े मामले को ऑफिस ऑफ प्रॉफिट के तहत माना, फिर भी उनकी विधायकी पर खतरा है, लेकिन अगर मुख्यमंत्री के पक्ष में फैसला सुनाया गया तो ये साफ हो जाएगा कि यह मामला ऑफिस ऑफ प्रॉफिट के तहत नहीं आता है।
झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन उनके एवं उनके रिश्तेदार के मामले पर चुनाव आयोग के समक्ष सुनवाई पूरी कर ली गई है। इसमें फैसला सुरक्षित रख लिया गया है। अब यदि इसमें कोई कयास लगाए जा रहे हैं तो चूंकि कानूनी पहलू में कयास का कोई स्थान नहीं है, चुनाव आयोग के द्वारा फैसला आने तक इंतज़ार करना होगा।
लेकिन ऑफिस ऑफ प्रॉफिट केस के अलावा फिर भी ऑपरेशन कमल न चल जाए, इसलिए गठबंधन ने सभी विधायकों को राजधानी रांची के आसपास मौजूद रहने को कहा है। चर्चा है कि इसी प्लान के तहत स्पीकर को कनाडा नहीं भेजा गया। जेएमएम से ताल्लुक रखने वाले झारखंड विधानसभा के अध्यक्ष रविंद्रनाथ महतो को कनाडा में होने वाली राष्ट्रमंडल संसदीय संघ की बैठक में शिरकत करने के लिए गुरुवार को रवाना होना था, लेकिन उन्होंने अंतिम समय में यह प्रोग्राम स्थगित कर दिया। हालांकि इसके पीछे उन्होंने अपनी सेहत से जुड़े कारणों का हवाला दिया है। इससे पहले 30 जुलाई को कांग्रेस के तीन विधायक कोलकाता में उनचास लाख रुपए कैश के साथ पकड़े गए थे। तब कांग्रेस नेतृत्व ने कहा था कि ये तीनों झारखंड की सरकार को गिराने के लिए असम से रची जा रही एक साजिश का हिस्सा थे और इसी वजह से इन तीनों को पार्टी ने निलंबित किया। कांग्रेस को लगता है कि साजिश के तार अब भी बुने जा सकते हैं, लिहाजा तीन निलंबित विधायकों के अलावा पार्टी के अन्य पंद्रह विधायकों की हर गतिविधि पर नेतृत्व की गहरी नजर है। क्या झारखंड की सरकार को वाकई कोई खतरा है? इस सवाल पर शुक्रवार को पार्टी की केंद्रीय प्रवक्ता सुप्रियो भट्टाचार्य ने कहा कि कोई क्राइसिस नहीं है। राज्य में जब से गठबंधन की सरकार बनी है, भाजपा तभी से हर कुछ रोज पर इसे गिराने की मियाद तय करती रहती है। भट्टाचार्य ने कहा था कि शनिवार को बैठक बुलाई गई, बैठक का मुद्दा राज्य में सूखा है, लेकिन राज्य में सियासी शांति हो ऐसी भी बात नहीं है। दोनों तरफ से आ रहे बयानों को देखकर कोई भी अंदाजा लगा सकता है कुछ तो अंदर खाने में चल रहा है। झारखंड की सियासत पर ताजा अपडेट और इन डेप्थ एनालिसिस के लिए देखते रहिए Zee Bihar Jharkhand.